हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Zeba Khan और वेलकम है आपका मेरे चैनल workingwomanskitchen में। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी बढ़िया सा बना हुआ मज़ेदार सा आलू गोश्त का सालन। तो चलिए इस टेस्टी सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। आलू गोश्त बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग कुछ मसाले तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, एक मैंने प्याज ली थी और इसको इस तरह से चॉप कर लिया। इससे मैं गोश्त को बघारूंगी और इसके बाद मैंने ये तीन प्याज अलग से ली हैं जिनका हम लोग पेस्ट बनाएंगे। तो मैं ये जो तीन प्याज ली हैं मैंने, इनका पहले मैं पेस्ट बना ले रही हूँ। तो इस तरह से आपको एक ग्राइंडिंग जार ले लेना है और इसमें इसके प्याज के मोटे मोटे पीसेस कट करके आपको डाल देने हैं। तो ये तीनों प्याज मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। साथ ही में इसमें मैं थोड़ी सी डाल दूँगी धनिया। तो ये पिसी हुई धनिया का मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ और इसको मैं यहाँ पे जो ऐड करूँगी ये थ्री टीस्पून के करीब आपको यहाँ पर धनिया ऐड करनी है। अब इसमें थोड़ा सा डालना है पानी और इसका एक बारीक सा पेस्ट बना लेना है। पेस्ट तैयार हो गया है, आप ये देख सकते हैं। अब इसको एक साइड कर देंगे। अब लेंगे एक प्रेशर कुकर, इसमें डालेंगे Oil. तो Oil मैं यहाँ पर फाइव टेबल स्पून के करीब ऐड कर रही हूँ। Oil को पहले अच्छे से हाई फ्लेम पे आप गरम कर लीजिए और फिर गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिएगा। तो मैं फटाफट से Oil को गरम कर लेती हूँ। Oil गरम हो चुका है और अब मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने प्याज को कट करके रखा हुआ है ना, उसे ऐड कर दूँगी। अब इस प्याज को हमें गोल्डन होने तक के फ्राई कर लेना है। तो मैं गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई रख के प्याज को गोल्डन होने तक के फ्राई कर लूँगी और बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे ताकि एक अच्छा सा कलर इसमें आ जाए। ऐसा नहीं हो कि ये एक साइड से जल जाए और एक साइड थोड़ी कच्ची रह जाए। तो देखिए प्याज का जो कलर है वो चेंज होना स्टार्ट हो गया है। इसको अभी थोड़ी देर और फ्राई करेंगे क्योंकि हमें इसे गोल्डन करना रहेगा। और यहाँ पर मैंने ये हाफ़ के जी के करीब लिया है बड़े का गोश्त और साथ में मैंने यहाँ पे ये देखिए ये एक हड्डी का यूज़ किया है। इसके डालने से इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। तो आपको गूदे वाली हड्डी लेनी है। और यहाँ पर प्याज जो है जो गोल्डन हो गई थी तो मैंने इस गोश्त को वॉश करके रखा हुआ था, इसको मैंने डाल दिया है। अब इस गोश्त को भी आपको फ्राई करना है प्याज के साथ Oil में। तो आप कम से कम पाँच मिनट के लिए इसको इसी तरह से भून लीजिए।
और देखिए इसका कलर भी चेंज होना शुरू हो गया है। पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं मुझे इसे फ्राई करते हुए Oil में और ये अच्छे से कलर भी चेंज कर चुका है, इसकी फ्रेगरेंस भी चेंज हो गई है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी जो मैंने प्याज को पीस के रखा हुआ है, उसको मैं ऐड कर दूँगी और अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी। सबसे पहले मैं यहाँ पे डाल दूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं टू टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ और अब इसको मैं मिला दूँगी ताकि अदरक लहसुन भी हल्का सा Oil में फ्राई हो जाए और इससे इसका कच्चापन जल्दी से दूर हो जाएगा। तो इसको भी बस एक मिनट के लिए इसी तरह से चलाते जाएं और ताकि ये अच्छे से Oil में मिल जाए और फ्राई हो जाए। एक मिनट हो गए हैं। अब मैं इसमें मिला दूंगी प्याज का पेस्ट जो मैंने तैयार करके रखा हुआ है। तो पूरा पेस्ट इसमें ऐड कर देना है। साथ ही में थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे तो इसी जार में आप थोड़ा सा पानी डाल के और इसको वॉश कर लीजिए तो जिस जो भी मसाला इसमें बचा हुआ है वो भी आ जाएगा। तो मैंने आधा कप के करीब पानी इसमें ऐड कर दिया था। एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया है। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है और हाफ़ टी स्पून के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। अब इन सारी चीज़ों को एक बार चला देना है। सारी चीज़ों को मिला दें और मिलाने के बाद अब हमें इसको जो इसमें गोश्त डाला है मीट को हमें टेंडर करना रहेगा। तो मैं यहाँ पे लगा दूँगी लिड और इसको कम से कम चार से पाँच विसल आने तक के पका लेंगे, लेकिन विसल आपको मीडियम फ्लेम पर ही लेनी है, हाई फ्लेम पे नहीं लेनी। तो पाँच विसल आ गई हैं, मैं ओपन करके चेक करके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए जिसका कलर है वो भी चेंज हो गया है और जो गोश्त है वो भी टेंडर मुझे लग रहा है। तो मैं चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए ये जो गोश्त है ये अच्छे से टेंडर हो गया है। इसका मतलब है कि अब हमें इसको जल्दी से भून लेना है। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा Water आपको दिख रहा है उसको ड्राई कर लेना है, यानी कि भून लेना है। तो हाई फ्लेम पे आप इसको कर लें और आप चाहें अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसको मीडियम फ्लेम पर भी कर सकते हैं। बस बीच बीच में आप ज़रूर से ज़रूर इसको चलाते रहें ताकि ये नीचे से लगे नहीं, वरना तो ये नीचे से चिपकने लगता है। अगर ज़्यादा चिपक रहा हो तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। वो भी आपको एक छोटा चम्मच के करीब पानी ऐड करना है, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। ये देखिए ये जो ये नली है इसको मैंने निकाल लिया है क्योंकि अब इसके अंदर का जो गूदा है उसको मैं ऊपर से डालूंगी, उससे जो आलू गोश्त तैयार होगा उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाने वाला है। अब मसाला भुन चुका था तो यहाँ पे देखिए मैंने ये जो आलू हैं इनको कट करके रखा है, हाफ हाफ कर लिया है। बहुत आ, बड़े साइज़ के आलू आपको नहीं लेने हैं, medium size के आलू लीजिए ताकि आप उनको हाफ कट कर सकें। तो मैंने यहाँ पे चार आलू को बीच से स्लिट करके हाफ कर लिया था। अब इसको भी हमें मसाले के साथ दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है ताकि ये आलू में मसाले का फ्लेवर थोड़ा सा एब्जॉर्ब हो जाए।
देखिए Oil कितने अच्छे से सेपरेट हो रहा है, मसाला पूरी तरह से दानेदार तैयार हो चुका है। आलू को भूनने के साथ ही साथ मैं इसमें यहाँ पर टमाटर भी ऐड कर दूँगी। तो मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है जिसको बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है टमाटर को, और उसको भी मैं ऐड कर दूँगी तो ये भी आलू के साथ टेंडर हो जाएगा। अब इसको हमें थोड़ा सा चला देना है ताकि ये जो टमाटर के पीसेस है सभी तरफ स्प्रेड हो जाएं और ये आसानी से टेंडर हो जाए। तीन से चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो टमाटर के पीसेस हैं वो दिखना कम हो गए हैं, वो टेंडर होना शुरू हो गए और मसाले में साथ में मिलते जा रहे हैं। अब मैं यहाँ पर इसमें मिला दूंगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि मुझे ये जो आलू गोश्त तैयार करना है ये हल्का ग्रेवी वाला तैयार करना है। तो पानी डालने से पहले आपने जो हड्डी से गूदा निकाला है आप उसको इसमें ऐड कर दीजिए और साथ में अब इसमें पानी ऐड कर दीजिए। पानी आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, यहाँ पे आप एक कप के करीब पानी डाल दीजिए। अगर आप ग्रेवी इसकी थोड़ी पतली रखना चाहते हैं तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हैं, वरना तो पानी आप एक कप के करीब यहाँ पर ऐड कर दीजिए। तो ये देखिए मैंने पानी को मिला दिया है, ग्रेवी एक अच्छी कंसिस्टेंसी की हो गई है। अभी ये जब आलू के साथ पकेगी तो थोड़ी सी और थिक हो जाएगी, क्योंकि अभी हमें एक विसल लेकर इसको पकाना है ताकि ये जो आलू मैंने इसमें ऐड किए हैं वो टेंडर हो जाए। इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया है, क्योंकि पानी जो है वो आलू बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेते हैं, फिर ये जो ग्रेवी है बहुत गाढ़ी हो जाएगी, यानी कि बहुत थिक हो जाएगी। अब इसमें मैंने लगा दिए लिड और एक विसल आने तक पकने देंगे। एक विसल आ चुकी है। अब मैं लिड ओपन करके आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए आलू गोश्त कितने प्यारा कलर इसका आया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी तैयार हुआ होगा। अब मैं चेक कर लेती हूँ आलू टेंडर है हुआ है या नहीं। तो आलू टेंडर हो चुका है। अब इसमें ऊपर से हम लोग डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और हरा धनिया। तो यहाँ पर मैंने देखिए हरा धनिया कट करके रखा है, थोड़ी सी हरी मिर्च भी मैंने डाल दी, इससे एक बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है। तो ये दोनों चीज़ें मैंने ऐड कर दी हैं। अब इसको हम लोग मिला देंगे और साथ ही में मैंने देखिए जो गरम मसाला है वो आधा छोटा चम्मच के करीब ऐड कर दिया, बहुत ज़्यादा नहीं ऐड किया है। अब इन सबको मैंने मिला दिया है और मिलाने के बाद अब हम लोग इसको सर्व कर सकते हैं। तो मैं इसको निकाल लूँगी एक सर्विंग बोल में और अब आप इसको रोटी और चावल जिसके साथ भी खाना चाहें इसके साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी सा और बहुत ही जल्दी बन जाने वाला आलू गोश्त की रेसिपी तैयार है। बहुत ही सिंपल मेथड से मैंने इसको बनाया है, कोई भी इसे बहुत आसानी से बना और इसका जो टेस्ट होता है वो बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल में होता है, जैसे पहले टाइम पे बड़े लोग बनाते थे घर पर आलू गोश्त का जो सालन तैयार होता था। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई इसे लाइक कर दें। Thank you for watching this video.